24 नवंबर बड़ा गुरुवार, तुलसी में बांधें ये एक चीज, हो जाओगे करोड़पति।
दोस्तों, तुलसी तो सब लगाते हैं, लेकिन इस बात को बहुत कम लोग जानते हैं। इसीलिए गुरुवार के दिन तुलसी में बांधें ये एक चीज़, हो जाओगे करोड़पति। क्योंकि तुलसी के नीचे ये एक चीज़ गुरुवार के दिन बांधने से तुलसी माता का मिलता है ढेर सारा आशीर्वाद, माता लक्ष्मी होती हैं आकर्षित, घर में नहीं आते कष्ट। दोस्तों, तुलसी का पौधा अगर आपके घर में लगा है तो ये आपके परिवार के लिए बहुत ही लाभकारी है। तुलसी के पौधे में देवी लक्ष्मी का निवास माना जाता है और गुरुवार के दिन तुलसी के पौधे की पूजा करने से लाभ अवश्य मिलता है। वेद पुराण में विस्तार पूर्वक बताया गया है, लेकिन इसी के साथ ही क्या आप जानते हैं कि तुलसी के नीचे ये एक चीज़ बांधने पर माता तुलसी का मिलता है आशीर्वाद, आपको वो सारी खुशी मिल जाती है जिसके आप हकदार हैं। लेकिन तुलसी के नीचे ये चीज़ बांधना भी है ज़रूरी। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक विनती है, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसी आध्यात्मिक जानकारियाँ हमेशा आपको हमसे प्राप्त होती रहे। और माता तुलसी के लिए एक लाइक तो बनता है। दोस्तों, हिंदू धर्म में तुलसी माता को देवी लक्ष्मी के समान ही पूजनीय माना जाता है। भगवान विष्णु जी की पत्नी बिंद्रा मानकर देव प्रबोधिनी एकादशी के दिन तुलसी और शालिग्राम का विवाह जिन घरों में यानी कि करवाने की भी हमारे यहाँ परंपरा है। शास्त्रों के अनुसार जिन घरों में तुलसी का पौधा हरा भरा रहता है, उस घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है। भगवान विष्णु जी की पूजा और प्रसाद में तुलसी का पत्ता होना सबसे ज़रूरी माना गया है, क्योंकि इनके बिना पूजा अपूर्ण मानी जाती है। इन्हीं कारणों से सभी हिंदू परिवारों में तुलसी का पौधा जरूर होता है। अगर आपके घर में भी तुलसी है तो सुख शांति और समृद्धि के लिए तुलसी माँ को आप गुरुवार के दिन लाल चुनरी अवश्य उड़ाएं। अक्सर लोग जाने अनजाने में कई गलतियां कर देते हैं। वो लोग तुलसी का पौधा तो लगाते हैं, लेकिन माता रानी को चुनरी नहीं उड़ाते, जिसके कारण उन्हें फलों की प्राप्ति नहीं होती। हमेशा याद रहे, माता रानी को चुनरी अवश्य चढ़ाना चाहिए। तुलसी न केवल एक पौधा है, बल्कि हमारी माता है। आपको बता दें कि तुलसी को चुनरी ओढ़ाकर रखा जाता है, लेकिन इस बात का ध्यान खास कुछ लोग ही रखते हैं। कई लोग ये भी गलतियां करते हैं, तुलसी की चुनरी काफ़ी पुरानी हो जाती है, वह फट जाती है, लेकिन एकादशी या फिर अन्य कोई शुभ दिवस पर तुलसी की चुनरी लोग बदल देते हैं। लेकिन आपको न केवल त्योहारों पर चुनरी बदलना चाहिए, बल्कि एक साफ सुथरी चुनरी माता तुलसी को हमेशा ओढ़ाना चाहिए। बगैर चुनरी के माता अच्छी नहीं लगती, माँ तुलसी नाराज़ होती हैं और आपको फलों की प्राप्ति नहीं हो पाती। तुलसी में कई दिव्य शक्तियाँ विराजमान हैं। जो लोग तुलसी विवाह कराते हैं उन्हें काफ़ी यानी लाभ होता है और कभी भी कष्ट नहीं होते हैं, क्योंकि तुलसी में माता लक्ष्मी का भी निवास माना गया है और यह भगवान विष्णु जी को बहुत प्रिय है। दोस्तों, आपके घर से सभी कष्ट दूर होते हैं अगर आप तुलसी की पूजा करते हैं। आपको स्वर्ग की भी प्राप्ति होती है। इसमें कई दिव्य शक्तियाँ विराजमान रहती हैं और बड़ी प्रसन्नता मिलती है। दोस्तों, अगर आपके पास चुनरी नहीं है तो आप माता तुलसी को लाल धागा यानी कि लाल मौली धागा भी आप नीचे बांध दें। आप तुलसी माता को लाल धागा बांध दें, खाली पौधा कभी ना लगाएं। अगर आप लाल धागा, मौली धागा आप बांधते हैं तुलसी के नीचे तो इससे माता काफ़ी बेहद प्रसन्न हो जाती हैं और आपके घर में धन धान्य से भर देती हैं। रोड़पति भी बन जाते हैं करोड़पति। आपको शुभ फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, तुलसी के पास आपको कड़वे बोल वचन नहीं बोलना चाहिए, इससे आपके घर में कष्ट आते हैं, माता तुलसी नाराज होती हैं। इसके आसपास जूते चप्पल, झाड़ू पोछा रखना भी पाप माना जाता है। तुलसी के आसपास गंदगी बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। तुलसी में पौधे यानी तुलसी के पौधे के पास शिवलिंग और गणेश जी की प्रतिमा नहीं रखनी चाहिए। तुलसी में कोई भी अन्य पौधा नहीं लगाना चाहिए। तुलसी का पौधा जहाँ भी हो वहाँ पर सदैव साफ सफाई होना चाहिए। तुलसी के पास कपड़े नहीं सुखाना चाहिए। तुलसी का पत्ता नाखून से नहीं तोड़ना चाहिए, नहीं तो माँ क्रोधित होती हैं। तुलसी के पत्ते सूख कर गिर जाते हैं तो उन्हें कूड़े में नहीं डालना चाहिए। पानी वगैरह या फिर मिट्टी में आप दबा देना चाहिए। तुलसी का पत्ता रविवार को नहीं तोड़ना चाहिए और ना ही रविवार को पूजा करनी चाहिए। तुलसी की सुबह शाम पूजा करनी चाहिए और शाम के वक्त एक दीपक जरूर जलाना चाहिए। और दोस्तों, खास बात तो यह कि तुलसी के नीचे आप लाल मौली धागा जरूर बांध दें, इससे आपके धन में वृद्धि होगी। आप अगर रोड़पति भी हैं तो करोड़पति बनने में देरी नहीं लगेगी, गरीबी कोसों दूर चली जाएगी। माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी, तुलसी माता की कृपा बरसेगी। तो दोस्तों, अगर आप सच्चे दिल से माता तुलसी को अपने घर में बुलाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें जय माता तुलसी, आपका स्वागत है हमारे घर में। माँ के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों, और इसे शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय माँ तुलसी, जय माँ लक्ष्मी।